मकर राशि के सभी भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम समझने जा रहे हैं इस 18 साल के बाद एक जो इतिहास परिवर्तन करने का जो ग्रह संयोग बना हुआ है 18 दिनों के लिए, वो वास्तव में है क्या और कैसे इस टाइम पर हम जो सोचेंगे वो प्राप्त करेंगे, इस बात को हम जानने वाले हैं। वो टेक्निक हम जानने वाले हैं, वो उपाय जानने वाले हैं जो एक लाख रुपए का होगा, परंतु ये एक भी रुपए आपसे नहीं माँगता, अर्थात बिना मूल्य का होकर के भी ये बहुत अनमोल उपाय होगा जो आपके जीवन को परिवर्तन करा सकता है। एक एक बातों को समझते हैं कि वास्तव में होना क्या है। 18 साल को पहले समझते हैं, फिर 18 दिनों में आते हैं। राहु का ट्रांजिट पिछले 30 अक्टूबर सन 2023 से ठीक आपके तीसरे घर पर चल रहा है, जो कि 18 साल बाद हो गया। भाई अब 18 दिनों का क्या, तो ध्यान रखिएगा इस टाइम पर पूरे 18 दिनों के लिए बुध देव, जो कि 7 मार्च से लेकर के 26 मार्च तक के ये बुध रहेंगे ठीक राहु के संग में। कहाँ पर? तो तीसरे घर पर। ये बुध और राहु का प्रभाव यहाँ पर देखने को मिल गया। अब वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से राहु और बुध के कॉम्बिनेशन को जड़त्व योग कहा जाता है और ऊपर से यहाँ पर बुध अपने नीच के राशि पर उपस्थित होंगे। देखा जाए तो कई सारे वीडियो आपने देखे होंगे या फिर इस नीच के प्रभाव को आपने सुना होगा कि इसका प्रभाव बहुत अच्छा नहीं होगा, क्योंकि यही जो बुध हैं आपके तीसरे घर के मालिक हैं, सॉरी पंचम भाव के मालिक हैं, जो आपके मानसिक अशांति को आपको प्रदान कर सकते हैं। कई मामलों में देखा जाए तो ये सही भी है, क्योंकि वैदिक एस्ट्रोलॉजी कहीं से भी एक किसी भी ज्योतिष का वो एक शीर्ष स्थान होता है। एक बाप तो भाई पिताजी तो वही है ना हमारा वैदिक एस्ट्रोलॉजी। लेकिन समय के अनुसार अलग-अलग ज्योतिषियों ने इस पर अलग-अलग कार्य किया। हमने भी पिछले दो दिनों से इस पर कार्य किया है कि कैसे इसी समय को हम बेहतर के रूप में हम परिणित कर सकते हैं। दो दिनों तक हमने होमवर्क किया है, इस ग्रहों को समझा है और तब जाकर के ये वीडियो आपके समक्ष लेकर के हम उपस्थित हुए हैं। ऐसा हमने प्रयास किया है। समझा, समझते हैं कि वास्तव में होना क्या है, समझते हैं कि वास्तव में आप कैसे इस टेक्निक का यूज़ करके आप अधिकाधिक लाभान्वित हो सकते हैं अपने जीवन में। देखा जाए तो यहाँ पर दो ग्रहों का मिलन हो रहा है। जिस राशि पर हो रहा है वो 12 नंबर की राशि है। 12 नंबर की राशि को काल पुरुष में कहा जाता है अवचेतन मन का स्थान। 12वां नंबर की जो राशि होती है वो हमारा मेडिटेशन है, हमारा ध्यान है। तो इसको हमने लिया अवचेतन मन के रूप में, जिसके द्वारा हम इसे प्राप्त कर सकते हैं इसके पॉजिटिव प्रभाव को। राहु को हमने लिया दूसरे रूप में। इस राहु के पास वो प्रभाव है, ये बोलते हैं मैं बहुत बड़ा बनाता हूँ, बहुत विस्तार करने वाले यदि कोई ग्रह है हमारे ज्योतिष में वो राहु के पास समाहित है, क्योंकि राहु लिमिटलेस ग्रह है, इसके पास कोई लिमिटेशन नहीं है। इस हिसाब से राहु है हमारा असीमित, या फिर राहु को हम बोलते हैं हमारी कल्पना शक्ति से जो कनेक्ट करता है वो हमारा राहु है। तो राहु को हमने लिखा कल्पना।
अब तीसरे जो विशेष बात हो गई, बुध पर आ जाते हैं, क्योंकि इन तीनों का कॉम्बिनेशन ठीक आपके तीसरे घर पर बना है और बुध आ गए। तो बुध को हमने लिया, ये बुध है हमारी बुद्धि, हमारी सोच है ये बुध। अब इन तीनों को आप एक धागे में पिरो लीजिए, ये टाइम आपके लिए सर्वश्रेष्ठ टाइम होगा। कैसे? बारहवां नंबर हमारा अवचेतन मन है, राहु हमारी कल्पना है और बुध हमारी बुद्धिमत्ता, हमारी सोच है। वास्तव में देखा जाए तो प्रॉब्लम कहाँ होता है? संसार में प्रॉब्लम नहीं होता। हमें नज़र आता है कि भाई प्रॉब्लम वहाँ से आ रहा है, वहाँ से आ रहा है, लेकिन वास्तव में देखा जाए तो हमारा प्रॉब्लम यहाँ होता है। हमारे अंदर वो समस्या होती है और समाधान हम बाहर ढूंढते हैं। इस टेक्निक का यूज़ करके यदि इन्हीं 18 दिनों में आपने इसको यूज़ किया तो ये कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे आपके पारिवारिक हो, आपके आर्थिक हो या फिर आपके सामाजिक कैरियर के रूप में कोई हो, उन सबसे आप निजात पा सकते हैं, मुक्ति पा सकते हैं। क्योंकि 7 मार्च को बुधदेव का ट्रांजिट होगा और 26 मार्च को तो चले ही जाएंगे। बीच में जो दिन मिलता है हमें 18 दिनों का दिन मिलेगा। इस समय पर हमें विशेष कार्य ये करना होगा, रात को सोने से 5 मिनट पहले और सुबह उठने के 5 मिनट बाद एक अपने अवचेतन मन को आपको अफर्मेशन भेजना है, एक विजुअलाइज करना है आपको अपने पॉजिटिव इवेंट के लिए जो आप चाहते हैं अपने जीवन में। मान लीजिए ये तीसरे घर पर हैं, इन दोनों ग्रहों का जो तीसरे घर पर है, 10 11 12 1 2, यहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, 1 ये 2 हो गया, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6, ये 7, ये 8, ये 9 और ये 10। तो यहाँ से दोनों ही ग्रहों का की जो दृष्टि पड़ रही है वो सीधे आपके भाग्य भाव पर पड़ेगी। अर्थात भाग्य उन्नति में कुछ भी हमें आवश्यकता है, हम अपने भाग्य को बहुत ऊंचे लेवल तक ले जाना चाहते हैं, हमें सोने से पहले 5 मिनट जिस इवेंट को हम चाहते हैं अपने जीवन में उसे हमें सिर्फ विजुअलाइज करना है, काल्पनिक रूप से हमें सोचना है। और सोचना भी कैसे है, स्माइलिंग फेस रखते हुए, कुछ मुस्कुराते हुए, और ये घटना देखना है जो आप घटित होना हो, होते हुए देखना चाहते हैं अपने जीवन में। मान लीजिए आपको अपने जॉब में या फिर अपने काम धंधे में बहुत बड़ा प्रोग्रेस चाहिए, आप उस अचीवमेंट को प्राप्त कर लिए हैं, ऐसा आपको विजुअलाइजेशन करना है, एक कल्पना शक्ति करना है, एक दर्शन करना है। यकीन मानिए ये बहुत काम करेगा। आपको यदि स्वास्थ्य में परेशानी है, रात को सोते समय सिर्फ अपने स्वास्थ्य का हम सोचिए कि मैं एक स्वास्थ्य, मुझे लाभ मिल चुका है, मुझे अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति हो चुकी है, मैं अपना कार्य अच्छे से कर पा रहा हूँ, मेरे रोग जो हैं वो दूर हो गए हैं। सुबह उठने के बाद भी यही क्रम कीजिए। यदि धन की कोई बड़ी अपेक्षा है, धन की प्राप्ति आपसे दूर जा रही है, कोई कर्जे बने हुए हैं, तो आप इस समय पर ऐसा सोच सकते हैं कि मेरे वो कर्जे दूर हो रहे हैं, मुझे अच्छे खासे धन की प्राप्ति मेरे कर्म के द्वारा मुझे प्राप्त हो रही है, और उस धन से मैं अपने कर्जों से मुक्ति ही नहीं बल्कि अपने परिवार, अपने घर, इन सब के लिए मैं बेहतर करा पा रहा हूँ।
और याद रखेंगे, ये सर सिर्फ आपको विजुलाइज करना ही नहीं बल्कि उस चित, उस क्षेत्र में आपको काम भी करना होगा। यकीन मानिए, ओम शांति ओम का एक मूवी है जिसमें एक डायलॉग है कि यदि आप किसी चीज़ को पूरे शिद्दत से चाहें तो पूरी कायनात आपको उसे दिलाने में लग जाती है। ये कोई गलत नहीं है। इस अवचेतन मन के ऊपर हजारों पुस्तकें छप चुकी हैं जिसमें ये बताया जाता है आप जैसा सोचते हैं आप वैसा ही बनते हैं। तो भाई सोचने में हमें क्या जाता है, और वो भी पॉजिटिव सोचना। समय किस समय देना है तो उस समय को देना है जिस समय पर हम, हम तो सो जाते हैं, लेकिन हमारा अवचेतन मन पूरे रात काम करता हुआ नजर आएगा। और उसी समय पर ये अवचेतन मन ब्रह्मांड से हमारा कनेक्टिविटी बना देता है, उनके साथ संबंध बन जाता है और अपने आप वो इवेंट हमें अपने जीवन में देखने को मिलेगा। आप विचार कीजिए कि आप किसी व्यक्ति विशेष के बारे में सोचते हैं, चाहे वो आपसे कितना भी दूर क्यों ना बैठा हो, लेकिन कुछ समय पश्चात या कुछ दिनों पश्चात उसका फ़ोन आ जाना या फिर उस, उसके साथ आपका मिलना हो जाना, ये किस सिर्फ एक नॉर्मल चीज़ नहीं होगी, बल्कि आपने जो सोचा है वही इवेंट आपके जीवन पर घटित होगी। जब हम देखते हैं मकर राशि के जीवन पर, जब हम कई और पिछला वीडियो हमने बनाया है, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कमेंट में लिखते हैं कि मकर राशि का कुछ नहीं हो सकता, मकर राशि सबसे दुर्भाग्यपूर्ण राशि है। हमें बहुत पीड़ा होती है क्योंकि मकर राशि के ऐसे लाखों लोग हैं जो बहुत बड़ा काम कर पा रहे हैं, जो बहुत पैसे कमा रहे हैं, अपने जीवन में सक्सेस को प्राप्त कर रहे हैं। तो कैसे आप बोल सकते हैं कि मकर राशि खराब है? और फिर इस राशि के स्वामी ही शनि देवता बनते हैं, जो कि न्याय के स्वामी हैं, जो कि कर्म के स्वामी हैं। भले हम सबके कमेंट का जवाब नहीं दे पाते, परंतु आपके एक एक कमेंट को पढ़ते जरूर हैं। विश्वास कीजिए, हमारे अंदर जब हमने यहाँ पर सोच अपना पॉजिटिव रख लिया, हमने सोच अपना पॉजिटिव रख लिया, वो इवेंट हमारे ब्रह्मांड के द्वारा, हमारे ईश्वर के द्वारा उसे हम तक पहुंचाने का काम वो कर लेंगे। बस हमें सोचना है, बस हमें कल्पना शक्ति को अपना मजबूत बनाना है और इसे प्राप्त करके आप जो सोचेंगे वो प्राप्त करेंगे। ये पूरे 18 दिनों के लिए है। आप चाहें तो 18 दिनों में यदि आपको पॉजिटिव रिजल्ट आ जाए तो आप इसे आगे बढ़ा सकते हैं। और आ जाए वाली बात तो हो ही नहीं सकती, आपको आएगी ही आएगी, क्योंकि इसका यूज़ हमने अपने जीवन पे किया है। हम एक छोटे से ग्राम में हमारा आ, काम चलता था और हम वहाँ पर जन्म लेकर के वहाँ अपने कार्य को आगे बढ़ाते थे। हमारे मन में एक जिज्ञासा थी, एक कल्पना शक्ति थी, अवचेतन मन का हमने सहारा लिया कि मुझे भी देश दुनिया में लोग जाने, मैं भी अपने ज्योतिष शास्त्र के जो 25 साल का अनुभव है उसे मैं लोगों तक पहुंचा पाऊं। और शायद इसी कारण से आज आप और हम आमने सामने हैं। प्रयास हमें करना छोड़ना नहीं है और बाकी आपके तर्क शक्ति आपके अवचेतन मन पर छोड़ दीजिए, वो सब काम अपने आप संभाल लेंगे। अपने आप वो इवेंट जो पॉजिटिव इवेंट है वो आपके लाइफ में अपने आप आना प्रारंभ कर लेंगे और यही एक अच्छा प्रभाव होगा। सकारात्मक सोचिए, तभी वो सकारात्मक चीज़ों को आपके जीवन में अट्रैक्ट जरूर करेगा।
उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमने मेहनत किया है, अच्छा कार्य किया है और मकर राशि ने हमें सराहा है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।